हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। दोस्तों आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों आज के टॉपिक में मैं आपके लिए एक मॉड्यूल के बारे में बताऊंगा। मॉड्यूल क्या है, उसका आप कौन से बिजनेस में आप यूज कर सकते हैं। बहुत सारे बिजनेस ऐसे रहते हैं जिसमें इस मॉड्यूल का आप यूज कर सकते हो। जैसे एग्जाम्पल के लिए ऑटो पार्ट्स वाले जो लोग हैं वो इसका अच्छे से यूज कर सकते हैं। और भी बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जिसके लिए आप आइटम टैगिंग का यूज कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल मैं लेता हूं आपके लिए, आपके पास एक कंपनी है और कंपनी के अंदर एक ही टाइप के बीस प्रोडक्ट है। मेरे पास जैसे टायर की एजेंसी है, मैं एक रिटेलर हूं या एक होलसेलर हूं, सभी कंपनियों के मैं टायर बेचता हूं। एग्जाम्पल के लिए एम आर एफ, सी एट का हो गया, बिरला का हो गया, अपोलो का हो गया, मिचलिन का हो गया, ब्रिजस्टोन का हो गया। इस तरीके से मेरे पास दस कंपनियों का काम है या बीस कंपनियों का काम है। मेरे पास कोई भी बंदा आता है, भैया एम आर एफ का टायर दे दो, तो उस केस में मैं जैसे सर्च करूंगा, सर्च करने के बाद में मैं इस मॉड्यूल का कहाँ पर यूज कर सकता हूँ। जैसे मैंने सर्च किया, मैंने सर्च किया एम आर एफ टायर दो पिचहत्तर अट्ठारह, यहाँ पर मैं सर्च करके आपके लिए बताऊंगा और आइटम के साथ कैसे टैग किया जाता है वो सारा प्रोसेस मैं आपके लिए बताऊंगा कि जैसे आपने सर्च किया, अगर वो आइटम नहीं है तो आप शॉर्टकट की प्रेस करोगे। जैसे आपने आइटम टैग कर रखे हैं तो उसके साथ जितने भी आइटम्स आपने टैग कर रखे हैं वो सभी आइटम्स आपके सामने शो हो जाएंगे और उसमें से उस विंडो के अंदर से आप क्लिक करके उस आइटम को चूज कर सकते हैं। ये सारा बिल्कुल प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। इसके अंदर दो Addon है, एक सेल के टाइम पे खुलता है और एक आइटम को सेव करते टाइम पे खुलता है। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, जो नॉर्मल आपका प्रोसेस रहता है वही रहेगा। और इसमें एक सबसे बहुत बड़ी बात क्या है कि आप लोग, जैसे अभी मैं और भी एक एग्जांपल लेता हूँ, पैरासीटामोल जो टेबलेट्स आती है, ऐसा नहीं है एक ही कंपनी बनाती है। आपके पास जैसे मेडिकल स्टोर है, किसी ने बोला पैरासीटामोल दे दो, लेकिन आपके पास जो भी कंपनी की मांगी उस कंपनी का पैरासीटामोल नहीं है, तो उसमें जैसे आप क्लिक करोगे तो Addon खुलेगा, आपने पैरासीटामोल डाला तो और कंपनी का जितना भी कंपनी का आपके पास रहेगा वो आपके सामने आ जाएगा, जिसका स्टॉक है या नहीं है, उसके आइटम के साथ टैग कर रखा है। यहाँ पर दो पिचहत्तर अट्ठारह से संबंधित यहाँ से जैसे मैंने तीन चार आइटम बना रखे हैं। तो दोस्तों जैसे मैंने यहाँ पर आइटम बना रखे, अपोलो का बना रखा है, सी एट का बना रखा है, जेके का बना रखा है, एम आर एफ का बना रखा है।
अब मैं यहाँ पर एक बिरला का टायर बनाता हूँ और बिल्कुल प्रैक्टिकल करके मैं आपके लिए बताऊंगा। इससे आप बिल्कुल श्योर हो जाओगे कि ये जो आइटम टैगिंग मॉड्यूल है ये कैसे काम करता है। एक मैं नया प्रोडक्ट बनाना चाहता हूँ और आप लोग जैसे आपके माइंड में आ रहा होगा कि हम एक प्रोडक्ट को 20 आइटम के साथ टैग करेंगे तो उसमें हमारे को बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, लेकिन ये जो मॉड्यूल है बिल्कुल परफेक्ट है। आपको मैं प्रोसेस आपके लिए बताता हूँ। जैसे बिरला जो आपका टायर है, बिरला दो पिचहत्तर अट्ठारह आपने लिखा, ठीक है। इसी तरीके से आप नया आइटम बनाते हैं। मैं यहाँ पीछे टायर भी लिख देता हूँ, बिरला टायर दो पिचहत्तर अट्ठारह। यहाँ से इसका ग्रुप सेलेक्ट किया। और एक चीज़ और भी मैं आपके लिए बताऊंगा, जैसे ऑप्शनल फील्ड में आप जो जो भी चीज़ें इसका रखना चाहते हैं, जैसे इस पर्टिकुलर आइटम का जो भी फॉर इंफॉर्मेशन आप लिख सकते हैं और ये वाली इंफॉर्मेशन भी आपको एड ऑन में दिखाई देगी। यहाँ से मैंने इसका जो भी जीएसटी रेट है, शायद से 28% रहता है तो मैं 28% कर लेता हूँ, 1 2 3। मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पर इसका बिल बना रहा हूँ और इसका जो प्राइस है मैंने यहाँ पे सोलह सौ पच्चीस रुपये इसका प्राइस कर लिया। देखो ये जो मॉड्यूल है ये किस तरीके से वर्क करता है पूरा प्रॉपर आपके लिए बताऊंगा। यहाँ से आपने आइटम बनाया, मैंने यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद में मैंने जो अदर आइटम बना रखे हैं, जो आइटम मैंने बना रखे हैं ऑलरेडी और जिसके साथ मैंने टैग कर रखा है, मुझे क्या करना है, मतलब इस मॉड्यूल के साथ जिस आइटम को भी एक बार आपने टैग कर लिया उसी आइटम को आपको लिखना है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है, ओनली एक। अभी मैंने अदर जितने भी प्रोडक्ट बिरला टायर जो है, जेके टायर है, जितने भी है मॉड्यूल के साथ ऐड कर रखे हैं। जैसे मैं वन क्लिक करूंगा, वन क्लिक करने के बाद ये ऑटोमेटिक जो भी बना रखा है यहाँ पर मेरे सामने आ गया। यहाँ से मैंने क्लिक किया, एक ही सेलेक्ट किया है मैंने, पूरे आइटम बार-बार नहीं लिखा है। आ, आप लोगों के माइंड में ऐसा आ रहा होगा कि हम अगर बार-बार इसी चीज़ को अगर लिखेंगे तो कितना टाइम चला जाएगा। आपको नहीं लिखना है। मैंने यहाँ पे अभी देखो ये सभी आइटम के साथ, ये एम आर एफ के साथ हो गया टैग, अपोलो के साथ हो गया, सी एट के साथ हो गया, जे के के साथ हो गया। यहाँ से मैंने ओके किया, ओके करने के बाद यहाँ से सेव कर दिया। अभी भी आपको क्लियर नहीं हुआ होगा तो एक बार मैं आपके लिए और बताता हूँ, एक आइटम और बनाता हूँ और कंपनी का। यहाँ पर एक रालको कंपनी का मैंने टायर लिया और वापस से दो पिचहत्तर अठारह। मैं ये केवल आपके लिए बिल्कुल प्रैक्टिकल करके इसलिए बता रहा हूँ कि आपके माइंड में जो चीज़ आ रही है वो सारी क्लियर हो जाए। अभी मैंने क्या किया था, एम आर एफ को टेक कर लिया और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, जनरल सेलेक्ट किया और यहाँ पर मैंने आइटम का जो यूनिट है वो सेलेक्ट किया, 28% किया। यहाँ पे इसका H S N code press किया, यहाँ से मैंने इसकी रेट डाली चौदह सौ पचास रुपये। जैसे मैं सेव करूँगा Addon खुलेगा।
अब यहाँ पर आपको केवल ऐसा आइटम का नाम डालना है जो आपने ऑलरेडी टैग कर रखा है। मैंने अभी रिसेंटली जो आइटम बनाया था वो क्या बनाया था, मैंने बिरला का एक टायर बनाया था। मैं, मुझे क्या लिखना है यहाँ पर, मुझे ओनली बिरला लिखना है। जैसे मैं एंटर करूँगा तो अब मैं अगला आइटम जो बनाऊंगा राल को लिखूंगा या फिर इनमें से जो भी कोई भी एक आइटम अगर मैं लिखूंगा तो ऑटोमेटिक इसकी लिस्ट मेरे सामने आ जाएगी। यहाँ से अब आप लोग देख सकते हैं इसके साथ आइटम का नाम है और इसमें कितने आइटम टैग कर सकते हैं। देखो कितने आइटम टैग कर सकते हो, ट्रिपल नाइन आप आइटम टैग कर सकते हैं। इसमें आइटम का एलियास आपके सामने आ जाएगा, आइटम का ग्रुप आपके सामने आ जाएगा। और ये एक बहुत ही परफेक्ट मॉड्यूल है और आप लोग इसका मेरे हिसाब से अच्छे से यूज कर सकते हैं। ये Addon खुला आपका और यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन आपने लिख दी, ठीक है। ये आपने फर्स्ट प्रोसेस कर लिया। अब आप सेल करने जाते हैं, यहाँ पर एक परचेज का इनवॉइस भी मैं चढ़ा देता हूँ, एक कोई भी डमी इनवॉइस चढ़ा देता हूँ। यहाँ पे दस पीस, दो पीस परचेज किए चौदह सौ पचास रुपये। यहाँ पे बिरला वाला आइटम है, इसका भी चौदह सौ पचास रुपये। आगे आने वाले टाइम में इस मॉड्यूल के अंदर जो चीज़ें चेंजेज होगी वो आपके लिए बिल्कुल अपडेट जो मिलेगा वो फ्री मिलेगा। और ये वाली जो चीज़ है बहुत ही अच्छी है। अभी आप लोग जैसा यूज करोगे, आप लोग देख रहे हो कि मैं इसका जैसे बिल जो बना रहा हूँ, ये ऐसे परचेज का बिल एक जनरली मैं आपके लिए चढ़ा रहा हूँ, इसलिए कि आप लोगों को पता चले कि ये जो मॉड्यूल है ये कैसे वर्क करता है। चौदह सौ पचास रुपये। और यहाँ पर एक आइटम और भी मैंने लिख दिया, बीस क्वांटिटी लिखी है और यहाँ पे भी चौदह सौ पचास। इसी तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट परचेज के बिल आएंगे। और मैंने यहाँ पे ये ओनली स्टॉक के लिए मैंने चढ़ाया है और मैंने यहाँ से इसको सेव कर दिया। तो दोस्तों एक बिल और भी मैं आपके लिए बना के बताता हूँ। यहाँ पर मैंने क्या किया, केस का अकाउंट सेलेक्ट किया और मैं यहाँ पर एक अपोलो टायर सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ से मैंने एंटर किया। एंटर करने के बाद मैंने यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि मैं अपोलो टायर मेरे पास स्टॉक ख़त्म है, यहाँ पर ये स्टॉक है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं मानता हूँ कि मेरे पास ये स्टॉक ख़त्म है। और उसके बाद वो जो विंडो आपको खोलनी है अपोलो टायर के साथ जो आइटम आपने टैग कर रखे थे, जो Addon के अंदर आपने टैग किया है, उसका आप कैसे यूज कर सकते हैं। यहाँ से अल्ट प्लस वन आपको प्रेस करना है। आपके अपोलो आइटम के साथ जितने भी आइटम आपने टैग कर रखे, एक दूसरे को जो टैग कर रखे हैं वो सारे आइटम्स आ जाएंगे। इसमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन है, आइटम का नाम है, एलियास है, एमआरपी है, सेल प्राइस है, करंट स्टॉक है, क्वांटिटी आप डालोगे और यहाँ पर उसका रेट है। जो जो भी चीज़ें इसके अंदर अपडेट होगी ऑटोमेटिक आ जाएगी। और ये जो चीज़ मैंने आपके लिए बताई, आप आइटम के ऑप्शनल फील्ड फोर यूज कर सकते हैं। उसके अंदर जो भी रैंडमली इंफॉर्मेशन आप डालोगे वो सारी चीज़ें आपके सामने आ जाएगी। यहाँ से नाम डाल रखा है, अगर इस नाम को अगर चेंज करते हो तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पर चेंज हो जाएगा। कुछ भी आप डाल सकते हैं, जैसे चार तरह की आपने कुछ भी चीज़ें डाली है तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपके सामने दिखाई देगी। इन फ्यूचर इसमें जो भी अपडेट आएगा, इस मॉड्यूल के अंदर जो भी अपडेट आएगा, इसमें आपका ये जो प्रोडक्ट है इसका परचेज रेट क्या है, हो सकता है इसके अंदर आगे इन फ्यूचर हम कुछ अपडेट करते हैं तो इसके अंदर जैसे इस प्रोडक्ट को अगर सेल करते हैं तो आपको कितना मार्जिन आपको मिलेगा, वो सारी चीज़ें भी शो करा सकते हैं। तो दोस्तों ये जो मॉड्यूल है ये लोगों का रिक्वायरमेंट रहता है, आइटम के साथ आइटम टेक करना। ऑटो पार्ट्स वाले जितने भी लोग हैं, ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट रहते हैं जो एक दूसरे के साथ लगते हैं। अभी मैं एक और भी एग्जांपल लेता हूँ, जैसे आपके पास इलेक्ट्रिक्स का काम है, इलेक्ट्रिक्स जो आइटम्स लोग बेचते हैं उनके पास 20 कंपनियां हैं, 20 कंपनी सेम प्रोडक्ट बनाती है। अभी मैं गया किसी भी शॉप पे, मुझे चाहिए कोई भी कंपनी का, जैसे लाइट फिटिंग का आइटम चाहिए। मैंने बोला जी मुझे ये वाला प्रोडक्ट का इसका क्या कॉस्ट है। जैसे मान लो वायर ही आता है, वायर भी आता है जैसे 2 मीटर 3 मीटर, अब मुझे इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन मैं आपके लिए ये बताना चाहता हूँ कि कोई भी जो प्रोडक्ट रहता है, एक आइटम है डिफरेंट डिफरेंट कंपनियों का, तो उसमें क्या है कस्टमर बोलता है भैया ये आइटम मिल जाएगा क्या, तो आप लोग क्या करते हो, देखते हो सीधा भैया नहीं है, और उसके लिए आपको ये जो मॉड्यूल है उसका आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपके लिए बताया, अगर आपके पास टाइमिंग चेन है, अब टाइमिंग चेन जैसे सभी कंपनियों की टाइमिंग चेन आती है गाड़ी के अंदर जो लगाते हैं, तो दोस्तों उसमें क्या कर सकते हैं, जैसे टाइमिंग चेन की कंपनी है, जैसे टीवीएस की टाइमिंग चेन आपने लिखा, ऑटो पार्ट्स की बात बता रहा हूँ मैं आपके लिए। अभी आपको पता चला कि यार टीवीएस के जो लगती है, हीरो की भी टीवीएस में लग जाती है, या फिर बजाज की भी टीवीएस में लग जाती है, तो आप लोग इस तरीके से टेक कर लोगे, क्लिक करोगे भैया बजाज का तो नहीं है, आप हीरो का ले जाओ, ये वाला भी लग जाएगा इसके अंदर, तो आपका कस्टमर वापस नहीं जाएगा। भाई साहब कस्टमर वापस जाता है, एक बार चला गया, दो बार चला गया, तीन बार चला गया, दूसरी बार आपकी दुकान पे पैर नहीं रखेगा वो। ये बिल्कुल हकीकत है। लोग क्या सोचते हैं, अरे इनके पास प्रोडक्ट ही नहीं मिलता, जाएंगे मिलेगा नहीं। एक ये सबकी मेंटेलिटी इसी तरीके से काम करती है। आप लोग अगर जैसे मैं किसी की दुकान पे चला गया और मुझे, मैं जो मांगता हूँ जो प्रोडक्ट मिलता नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, मैं उस पर जाना ही पसंद नहीं करूँगा, कारण मैं जाऊँगा ही नहीं, अरे यार रखते नहीं है जो मांगते हैं जो। तो इस वजह से आप लोग, आपके पास जो स्टॉक ख़त्म होता है वो भी आपको पता चलता रहेगा, हाईलाइट रहेगा कि भाई हाँ यार ये स्टॉक अपने पास ख़त्म हो गया, और आपका कस्टमर वापस नहीं जाएगा।
और ऐसे नॉर्मल केस में इस मॉड्यूल का अगर आप यूज नहीं करते हैं तो आप लोग क्या करोगे, अलग-अलग नाम लिख के आपको खुद को भी पता नहीं रहता कि ये प्रोडक्ट है कौन-कौन सी कंपनियों के सेम होते हैं, आप खुद भी पता नहीं लगा सकते और लगा भी सकते तो काफ़ी टाइम चला जाएगा। इन टाइम मैनेजमेंट के लिए ही ये प्रोजेक्ट बनाए जाते हैं। ये जो मॉड्यूल जो बनाए जाते हैं या कोई सॉफ्टवेयर बनाए जाते हैं, कोई ईआरपी सिस्टम अपने तरीके से कोई बनवाना चाहता है तो वो अपना टाइम को मैनेज करने के लिए इन चीज़ों का यूज करता है। एक जैसे मान लो पतंजलि जो घी आता है, अभी मेरे पास मैंने जो घी डाल रखा है डिफरेंट डिफरेंट कंपनियों का डाल रखा है। देखो आशीर्वाद का, अमूल का, डाबर का, एवरीडे का, गोवर्धन का, इंडाना, मदर डेयरी, पतंजलि, सरस। तो अभी जैसे मान लो मैं रिटेलर हूँ या होलसेलर हूँ या डिस्ट्रीब्यूटर एक्स वाई जेड, मैंने क्या है इस बिजनेस से संबंधित उन चीज़ों का यूज किया है। अभी मेरे पास जैसे आप देख सकते हैं कि दस तरह का घी है एक किलो का, लेकिन कोई कस्टमर आया मेरे को भैया पतंजलि का घी दे दो, मेरे पास पतंजलि का घी अवेलेबल नहीं है, तो उस केस में मैं दूसरी कंपनी का कौन सा घी दे सकता हूँ उसके लिए, तो मेरे पास मालूम रहना चाहिए। लेकिन एक आइडिया से आप एक दो ब्रांड का नाम बता सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे पतंजलि का नाम लिखा, मेरे पास स्टॉक जीरो है, अल्ट एफ वन मैंने प्रेस किया तो मेरे पास जितना भी तरह का घी है जो मैंने आइटम के साथ टैग कर रखा है वो मेरे सामने आ चुका है, उसकी सेल प्राइस और उसकी एमआरपी। तो मैं उसके लिए बोल सकता हूँ कि भैया आशीर्वाद भी मिल जाएगा आपको, अमूल, डाबर, एवरीडे, इंडाना, मदर डेयरी, पतंजलि, सरस, इसमें से आपको जो भी आपको चाहिए जो आप ले सकते हैं। उसने बोला मुझे पतंजलि के अलावा, पतंजलि भी ब्रांड है और अमूल भी ब्रांड है, मुझे आप अमूल का दे दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अमूल के सामने यहाँ पे एक क्वांटिटी लिखूंगा और एंटर करके सेव करूँगा। सेव करने के बाद में जैसे मैंने यहाँ पे डाबर सेलेक्ट कर लिया गलती से, तो यहाँ से डाबर का जो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ चुका है। जैसे उस विंडो के अंदर आप सेलेक्ट करते हैं, इस विंडो के अंदर ऑटोमेटिक आ जाएगा। और ये एक बहुत ही अच्छा मॉड्यूल है और इससे आप आपका समय बचा सकते हैं और जो भी आपका कस्टमर है, कोई कस्टमर आपका वापस नहीं जाएगा, आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है। और ये एक बहुत ही, इसमें दो Addon है और दोनों Addon किस तरीके से वर्क करते हैं ये सारा प्रोसेस मैंने आपके लिए बता दिया। यहाँ पे एक टायर ही बनाता हूँ मैं, ठीक है, टी वाई आर ई टायर का नाम लिखा और इस पे यहाँ पे इसकी जो रेट है मैंने पंद्रह सौ रुपये लिख दी।
और मैं यहाँ से जैसे सेव करूँगा तो मेरे सामने ये जो आइटम है, ये आइटम ऑटोमेटिक फर्स्ट नंबर पे आएगा। और ऐसा दूसरा जो आइटम जो मैंने टैग कर रखा है, कोई सा भी एक आइटम मैं लिख लूँगा, जैसे मैंने बताया था एम आर एफ जे के, या कोई सा भी मैं अगर लिखूंगा इसमें, जैसे दो पिचहत्तर अट्ठारह भी मैंने यहाँ पे लिख सकता हूँ, दो पिचहत्तर अट्ठारह जैसे मैंने जे के का लिखा, एंटर किया, एंटर करते ही वो सारे आइटम आ जाएंगे। आप लोगों के माइंड में वही चीज़ आ रही होगी कि मेरे पास एक आइटम से संबंधित बीस आइटम है तो मैं बीस को कैसे लिखूंगा, मेरा टाइम बहुत ज़्यादा चला जाएगा इस Addon के अंदर। बिल्कुल नहीं जाएगा, आप इस Addon का इस तरीके से यूज कर सकते हैं। जब दोस्तों ये जो वीडियो है मेरी लाइफ की, ये एक फर्स्ट वीडियो है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज दिन तक इससे एडवांस लेवल पे मैंने नहीं बनाई है और ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है और लोगों को इस चीज़ के बारे में नीड भी है। हर सेक्टर में आप चले जाओ, कोई से भी सेक्टर में एक प्रोडक्ट डिफेंस कंपनी का अगर आप बेचते हैं तो उस केस में इस मॉड्यूल का आप यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग इस मॉड्यूल को बनवाना चाहते हैं और आप अपने हिसाब से डेवलप कराना चाहते हैं, या फिर ये जो बना हुआ जो मॉड्यूल है आप लोग देख सकते हैं, आपको आइडिया ज़रूर मिल गया होगा। तो अगर आप लोग चाहते हैं तो आप लोग मुझे कॉल कर सकते हैं। मेरा जो कॉन्टैक्ट नंबर है eight triple zero nine two double nine two eight. और अगर आप आपके माइंड में किसी भी तरह का कुछ भी अगर डाउट है तो आप लोग मुझे कॉल कर सकते हैं। और ये जो मॉड्यूल है आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताएं। अगर आप लोग चाहते हैं कि हम भी इसी तरीके से मॉड्यूल डेवलप कराना चाहते हैं तो आप लोग मुझे कॉल कर सकते हैं। या फिर आपको बिजनेस को डेवलप करने के लिए आपके सामने जो भी समस्या आती है उसका आप अगर कुछ भी अपने हिसाब से जो भी चाहते हैं जो आप बनवा सकते हैं। एक्स वाई जेड बीजी के साथ जितने भी प्रोडक्ट बनते हैं या फिर जैसे प्रोजेक्ट बनवा सकते हो, और ये चार्जेबल रहता है, फ्री नहीं रहता है। और इन चीज़ों को मैं बार-बार इसलिए आप लोगों से बोलता हूँ। अभी एक रिसेंटली कल की बात थी, एक कस्टमर आया, उसने बोला Busy Software में आप डिज़ाइन कर दोगे? बिल्कुल कर देंगे, लेकिन वह एक्सप्रेस वर्जन है, एक्सप्रेस वर्जन में डिज़ाइन नहीं होता है, उसमें क्या है डिफ़ॉल्ट में आप सेट कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी रहती है, अब कि मुझे तो करवाना है इसी में करना पड़ेगा, अब है नहीं उसमें अंदर फैसिलिटी तो मैं कैसे कर पाऊँगा। तो दोस्तों बहुत सारी चीज़ें रहती है। अभी जैसे Custmization का काम है, आप लोग केवल स्टैंडर्ड से ऊपर वाले वर्जन में करा सकते हैं, बेसिक के अंदर Custmization की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। अभी बहुत सारी चीज़ें हैं जो बेसिक के अंदर नहीं रहते, लेकिन जो भी कोई भी बंदा है वो बेसिक वर्जन खरीद लेता है, उसके बाद उसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं होती है तो वो बीजी को भला बुरा कहता है कि इसमें फंक्शन ही नहीं है। भाई आपने जो पैसा खर्च किया है उसी के हिसाब से आपको फैसिलिटी मिलेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you.